इजराइल फिलिस्तीन युद्ध में सबसे बड़ा अपडेट बता रहा हूं आपको, किस तरह से सोचिए। इजराइल के प्रधानमंत्री के खिलाफ जेनोसाइड का केस इंटरनेशनल जस्टिस कोर्ट में मान हो गया है। दक्षिण अफ्रीका इस केस को लड़ रहा है और इंटरनेशनल जस्टिस कोर्ट ने कहा है कि इजराइल के खिलाफ जेनोसाइड का केस चलना चाहिए। नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं national dastak. वो तमाम बड़ी खबरें जो आज इजराइल और फिलिस्तीन का बड़ा अपडेट है। लेबनान से दागी एक मिसाइल इजराइल की अरब अल अमरसेह बस्ती पर सीधी लगी। सोचिए किस तरह से अब तक की जो गोरी मीडिया थी, जो यहूदियों की मीडिया थी, वो फिलिस्तीन और हमास को बदनाम करता था। जैसे भारत की मनुवादी मीडिया दलित पिछड़े आदिवासी नेताओं को तोड़फोड़ कराता है, आपस में लड़ाता है, बदनाम करता है, उसी तरह से वहां होता था। लेकिन अब वहां सोशल मीडिया ने पूरे फिलिस्तीन को और पूरे खाड़ी देशों को एकजुट कर दिया है। और सोचिए, लेबनान जो हिजबुल्लाह का लड़ाका है, जो हुती जो यमन का लड़ाका है, और हमास जो फिलिस्तीन का लड़ाका है, उसको भारत की मनुवादी मीडिया आतंकी कहती है, जबकि असली आतंकी इजराइल है। और सोचिए, जिस इजराइल में बम फट रहे हैं, भारत का बहुजन समाज गरीब बेरोजगार वहां जाकर मरने के लिए मजबूर है, क्योंकि यहाँ रोजगार नहीं है। इजरायली मीडिया ने खबर बताई, एक आईडीएफ हेलीकॉप्टर ने एक आईडीएफ हेलीकॉप्टर ने चार घायल सैनिकों को उत्तरी इजराइल हाइफा रामबाम अस्पताल पहुंचाया। हिजबुल्लाह ने उत्तरी सीमा पर आईडीएफ साइटों को पिछले घंटे में कम से कम पांच बार निशाना बनाया। इजरायली मीडिया इसे मौत के आंधी के रूप में रिपोर्ट कर रही है। सबसे बड़ी खबर है जो मैं आपको बता रहा हूं। और हिजबुल्लाह ने इजराइल के जरिए बैरक और कोबरा हिल साइटों पर कई बुरकान मिसाइलों से हमला किया है। और हमास सीजीआई रूलिंग का स्वागत करता है। हमास के राजनीतिक ब्यूरो के सदस्य इज्जत अल रिस्क अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय द्वारा दक्षिण अफ्रीका द्वारा दायर नरसंहार मामले को स्वीकार करना और अदालत द्वारा इसे खारिज करने के इजरायली अनुरोध को अस्वीकार करना हमारे लोगों के लिए न्याय की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। यह इजराइल को पकड़ने के लिए कार्रवाई और प्रक्रियाओं की शुरुआत का प्रतीक है। यह हमारे लोगों के खिलाफ किए गए नरसंहार के लिए इजराइल और उसके सभी समर्थकों को जवाबदेह ठहराने की दिशा में एक महत्वपूर्ण शुरुआत है। हमारे लोगों की सुरक्षा के लिए और हत्या और नरसंहार की ओर ले जाने वाली सभी कृत्यों को रोकने के लिए तत्काल उपाय की मांग को स्वीकार करना, पट्टी में आतंकवादी कब्जे के कारण किए गए अपराध की भयावहता को अदालत द्वारा स्वीकार करना है। हम गाजा में नरसंहार के अपराधों में भागीदार अमेरिकी प्रशासन के किसी भी प्रयास को अस्वीकार करते हैं। मुकदमे के सत्र शुरू होने के बाद भी यह अपराध बंद या कम नहीं हुआ है, बल्कि इसके साथ साथ बेशर्म इजराइल अदालत पर हमला किया जा रहा है और निर्देश बच्चों, महिलाओं, बुजुर्गों के खून से कब्जे से हाथ धोते अमेरिकी पदों को जारी रखा गया है। तो सोचिए किस तरह से ये सबसे बड़ी खबर है कि इजराइल के खिलाफ दुनिया का सबसे बड़ा इंटरनेशनल जस्टिस कोर्ट खड़ा है। कि कीसुफिम आईडीएफ सैन्य स्थल और थर्ड आई पर रॉकेट बैराज से बमबारी। अल ब्यूरी शिविर के पूर्व में अल मदरसा गेट के पास आईडीएफ सैनिकों की सभा पर मोटार के गोलों से बमबारी। अल मागजी शिविर के पूर्व में एक टेंडम सेल के साथ एक आईडीएफ सैन्य वाहनों को निशाना बनाना। अबू साफिया सैन्य स्थल के आई पास पास आईडीएफ सैनिकों के जमावड़े पर मोटार गोलों से बमबारी करना। अल मसदर गांव में पूर्वी आईडीएफ सैनिकों की एक सभा पर कई मोटार गोलों से बमबारी करना। ये बड़ी खबरें हैं जो मैं आपको बता रहा हूं। तो ये तमाम खबरें जो हैं सोशल मीडिया पर। और 26 जनवरी 2024 को यमनी सशस्त्र बलों का बयान, यह स्वीकार करते हैं कि उन्होंने ब्रिटिश तेल टैंकर मर्लिन लुआंडा को सीधे नौसैनिक मिसाइलों से मारा है। तो यमन के जो लड़ाके हैं वो इंग्लैंड और अमेरिका के जहाज को भी मार रहे हैं। अब फिलिस्तीन रेसिस्टेंस ने गजा सुजुइया में आईडीएफ खुफिया ड्रोन को मार गिराया है। ये बड़ी खबर है। एक ब्रिटिश समुद्री फॉर्म ने पुष्टि की है कि मिसाइल ने यमन के तट पर अदन की खाड़ी में एक जहाज पर सीधा हमला किया जिससे आग लग गई है। ये भी बड़ी खबर है। आज दूसरी बार यमन के तट के पास अदन की खाड़ी में यूके एमटीओ द्वारा एक जहाज पर हमले की सूचना मिली। यह हमला अदन में 60 समुद्री मील दक्षिण पूर्व में हुआ, जबकि पिछला हमला है जिससे कम से कम दो बैलिस्टिक मिसाइलों ने एक जहाज को निशाना बनाया था। अदन से 60 समुद्री मील दक्षिण पश्चिम में था। और ये सबसे बड़ी खबर है जो आपको बता रहा हूँ। सोचिए, 25/1/2024 के वीडियो में हिजबुल्लाह ने बताया कि कैसे उसने लेबनान सीमा से साढ़े छः किलोमीटर दूर काफर बलम Israeli iron dome launch pad की निगरानी की ओर से उसे निशाना बनाया है। तो इजराइल में भी अब बमबारी हो रही है, ये बड़ी खबर है। पैलेस्टाइन रेसिस्टेंस ने हेब्रोन के पास इजरायली सेटलमेंट कैरमेरी तुजोर पर गोलीबारी की। इजरायली सेटलर्स गंभीर रूप से घायल हैं। रेसिस्टेंस फाइटर सुरक्षित अपने बेस कैंप्स में लौट गए हैं। पैलेस्टाइन रेसिस्टेंस ने अल मगजी गजा में सात इजरायली सैनिकों को एक सुरंग के अंदर फंसाकर सुरंग के द्वार बंद करके एक्सप्लोसिव से उड़ा दिया। इसके बाद सुआथ विस्फोटक उपकरण और अल यासिन 105 सेल के साथ दो मरकेवा टैंकों को निशाना बनाया है। पैलेस्टाइन रेसिस्टेंस ने गजा अल मगजी में इजराइल बॉर्डर से 500 मीटर दूर एक आईडीएफ मरकेवा टैंक और एडी नाइन बुलडोजर के अल यासिन 105 टेंडम गोलों को निशाना बनाया है। तो ये तमाम बड़ी खबरें हैं जो सोशल मीडिया पर वायरल है। पैलेस्टाइन रेसिस्टेंस ने हेब्रोन के पास इजरायली सेटलमेंट कर्मी तजूर पर गोलीबारी की है। इजराइल सेटलर्स गंभीर रूप से घायल हैं। पैलेस्टाइन रेसिस्टेंस ने गजा अल मगजी में इजराइल बॉर्डर से 500 मीटर दूर एक आईडीएफ मरकेबा टैंक और 9D बुलडोजर को एक यासीन पाँच से गोले से निशाना बनाया है। पैलेस्टाइन रेसिस्टेंस ने अल मगजी गजा में सात इजरायली सैनिकों को एक सुरंग के अंदर फंसाकर सुरंग को बंद करके एक्सप्लोसिव से उड़ा दिया। इसके बाद सुवाथा विस्फोटक उपकरण और अल यासीन 105 सेल के साथ निशाना बनाया गया। तो ये तमाम बड़ी खबरें हैं। सोचिए, हिजबुल्लाह ने लेबनान बॉर्डर से इजराइल के अंदर कैत्सवा रॉकेट छोड़ा। आईडीएफ के मेल गोलान मिलिट्री बैरक्स में रॉकेट गिरे हैं। एक दिन दूसरी एक दिन में दूसरी बार इस बैरक को निशाना बनाया गया। इससे पहले आज फ्लाक वन मिसाइल जिसकी शक्ति छह ग्रेड रॉकेट के बराबर है से निशाना बनाया गया। माले गोलान आईडीएफ बेस इजराइल द्वारा लेबनान से छीनी गोलान हाइट्स में है, आज तक इसे निशाना नहीं बनाया गया था। तो सोचिए किस तरह से इन जगहों पर ये जो तमाम हमले इजराइल पर हो रहे हैं उन जगहों पर हमारे लोग काम करने जाएंगे। ये सबसे बड़ी खबर है, ये बड़ी अपडेट दे रहा हूं जो सोशल मीडिया। पैलेस्टाइन रेसिस्टेंस ने आईडीएफ की गजा डिवीजन उत्तरी ब्रिगेड की पहली बटालियन के मुख्यालय इफ्ता सैन्य स्थल पर रॉकेट से बमबारी की है। पैलेस्टाइन रेसिस्टेंस की बड़ी खबरें जो है एक साथ में बता रहा हूं। पैलेस्टाइन रेसिस्टेंस ने अस्कलेन, सेदौत, नीर अम जैसे अल इजरायली सेटलमेंट्स पर बमबारी की है। ये तमाम जो खबर हैं, अल कसम ब्रिगेड ने खान यूनिस शहर में अल यासीन 105 गोले के साथ एक आईडीएफ मरकेबा टैंक को निशाना बनाया है। अल कासम ब्रिगेड ने खान यूनिस शहर में अल यासीन 105 गोले के साथ एक आईडीएफ को निशाना बनाया है। आईडीएफ ने माना है कि गजा, आईडीएफ मतलब इजरायली डिफेंस फोर्स, आईडीएफ ने माना है कि गजा पट्टी के दक्षिण में उसके अधिकारी की मौत हुई। इसके अलावा एक अन्य सैनिक गंभीर रूप से घायल होने की सूचना दी है। तो ये तमाम रेसिस्टेंस ने खान यूनिस गजा के अग्रिम ठिकानों पर मोटार फायर से आईडीएफ सैन्य सभाओं और स्थलों पर बड़ी बमबारी की है। अलकासम ब्रिगेड ने गजा पट्टी दक्षिण खान यूनिस शहर के पश्चिम में अल यासीन 105 सेल से एक आईडीएफ मरकेबा टैंक को निशाना बनाया है। अलकासम ब्रिगेड ने गजा पट्टी दक्षिण खान यूनिस शहर के पश्चिम अल यासीन 105 सेल से लगातार हमले कर रहा है। अलकासम लड़ाकों ने गजा शहर शेख अजलीन क्षेत्र में आठ सैनिकों वाली एक आईडीएफ पैदल सेना दल के साथ युद्ध किया। आईडीएफ के लोग मारे गए हैं। ये सारा डिटेल्स मैं इसलिए बता रहा हूं ताकि आप इसकी हकीकत को समझ सकें, इसके गंभीरता को समझ सकें और यहाँ भारत के लोगों को नौकरी के लिए भेजा जा रहा है। रेसिस्टेंस ने खान यूनिस शहर के पश्चिम में धर अग्रिम धुरी पर एक आईडीएफ सैनिक पर स्नाइपर गोली चलाई है। ये सबसे बड़ी खबर है। पैलेस्टाइन रेसिस्टेंस द्वारा खान यूनिस और राफा सोफा साइट में आईडीएफ वाहनों और सैनिक सभाओं की ओर मोटार गोले और कई 107 मिलीमीटर रॉकेट लॉन्च का दृश्य है। ये तमाम बड़ी खबरें हैं। रिपोर्ट से संकेत मिलता है कि 25 एक 2024 को पैलेस्टाइन रेसिस्टेंस ने विस्फोटक उपकरणों से वेस्ट बैंक, जेनिन, फतहट, फिरौन क्षेत्र में आईडीएफ सैन्य जीप को निशाना बनाया। यह काफ़ी साधारण है क्योंकि वेस्ट बैंक में ऐसी घटनाएं दुर्लभ है। एक और साधारण असाधारण घटना, उत्तरी यरूशलेम कलंदिया फिलिस्तीन प्रतिरोध को गोलियों से निशाना बनने पर आईडीएफ को भागते देखा जा सकता है। सोचिए किस तरह से आईडीएफ के सैनिक जो हैं वो अब भाग रहे हैं युद्ध के मैदान से। और रिपोर्टों से संकेत मिलता है कि किस तरह से हमास ने पूरा कंट्रोल कर लिया है और ग्राउंड जीरो पर जो जो ग्राउंड जीरो है वहां किस तरह से लगातार इजरायली फौज को मौत के घाट उतारा जा रहा है। गजा में फिलिस्तीन के खिलाफ इजरायली नरसंहार पर दक्षिण अफ्रीका द्वारा ठोके केस में अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय ICJ द्वारा सुनाए गए अंतिम उपायों को कई निहितार्थ हैं। न्यायालय ने इजराइल से युद्ध रोकने के लिए कहने से परहेज किया है, लेकिन इसने इजराइल को जेनोसाइड कन्वेंशन, जिसमें इजराइल पर हस्ताक्षर करता है, कि खंड दो के चार बिंदुओं को पालन करने का आदेश दिया है। इन चार बिंदुओं में गजा में फिलिस्तीनियों को हत्या रोकने में शामिल है। यह मुद्दा यह है कि युद्ध रोके बिना इजराइल गजा में हत्याएं कैसे रोक सकता है। सचमुच यह फैसला ऐतिहासिक है, लेकिन इस इतिहास में ऐतिहासिक फैसले कम ही ऐतिहासिक होते हैं, वे विडंबना से पूर्ण और मौलिक रूप से राजनीतिक होते हैं। तो सोचिए, तमाम बड़ी खबरें हैं। इंटरनेशनल कोर्ट ने भी अब इजराइल को सबसे बड़ा दोषी बताया। ICJ ने इजराइल के फिलिस्तीनियों को मारने से प्रतिबंधित किया। कोई शारीरिक कठोरता नहीं, कोई शारीरिक विनाश नहीं, फिलिस्तीनी शिशुओं को जन्म पर कोई रोक नहीं, इजराइल को गजा में अपनी बमबारी अभियान रोकना पड़ेगा। तो इंटरनेशनल कोर्ट ने सीधे सीधे कहा है कि इसके लिए इजराइल गजा में स्वास्थ्य मंत्रालय। तो ये तमाम बड़ी खबरें हैं जो सोशल मीडिया पर वायरल है। सोचिए, एक सौ तिरपन देश और इंटरनेशनल चीफ जस्टिस जो है, जो जस्टिस कोर्ट है, वो इजराइल के खिलाफ है। भारत में भक्त इजराइल के साथ है। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।